आलिया तो ममी बन गई अब कैट्रीना कब सुनाएंगी खुश खबरी कब होगा विकी कैट्रीना की तरफ से खुश खबरी का एलान आखिर कब विकी कैट बनाएंगे दो से तीन होने का प्लान ना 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 ये सवाल हम बिल्कुल नहीं पूछ रहे हैं बलकि ये सवाल कैट्रीना के सोशल मीडिया पर पूछे जा रहे हैं एक्स बॉइफरेंड और बेस्ट फ्रेंड को पापा ममी बनने की बधाई देने के बाद फैंस के सवालों की घेरे में फस गई हैं मिसिस कॉशल कि बीते दिनी आनी की 6 नवंबर को कपूर खांदान के आंगन में किलकारिया गुंजी है आलिया ने एक नन्नी परी को जन दिया है शादी के छे महीने भी नहीं हुए और आलिया मा बन गई आलिया ने इस खुशकबरी को खुद अपने सोशल मीडिया हैंडल पर एक जी हां आलिया के ममी बनने पर रनवीर कपूर की एक्स गर्फरिंड केटरीना कैफ ने उन्हें कॉंग्रेचुलीशन्स लिखकर मुबारक बात दी जिसके बात से ही फैंस ने मिसिस कोशल पर सवालों की जड़ी लगा दी है फैंस सवाल कर रहे हैं कि आलिया और रनवीर तो कोई गुड निउस तो वहीं एक और फैन ने लिखा आपका भी इंतजार रहेगा एक और फैन ने कमेंट करते हुए लिखा मैं आपकी गुड निउस का इंतजार नहीं कर सकता वैसे सिर्फ केटरीना और विकी ही नहीं बलकि अब तो फैंस दिपिका और रनवीर से भी खु पूड निउस सुना ही देनी चाहिए भई फैंस ने तो अपनी डिमांड रख दी है अब देखना है कि विकी कैट और दीप वीर अपने फैंस की स्ख्वाइश को कब पूरी करते हैं बात करें आलिया भट के माँ बनने की तो बता दे कि शादी के देर महीने बाद ही आलिया अपने पोस्टर शेयर करके अपनी प्रेगनेंसी का एलान किया था जिसके बाद से ये लोग अंदाजा लगा रहे हैं कि आलिया शादी से पहले ही प्रेगनेंट हो चुकी थी और फैंस का अंदाजा सही साबित भी हो गया है आलिया और रन्बी क्यूर से बेबी गल के पेरेंस बन गया है आलिया और बेबी दोनों ही हेल्दी है और फैंस को इंतजार है कपूर बेबी की मूँ दिखाई का